बाजरा सर्दियों का सुपर फूड है, तो आज मैं आपके लिए लेके आई हूँ बाजरे के आटे से बनने वाला बहुत ही स्वादिष्ट नाश्ता। Hi everyone, welcome back to my channel. तो आज मैं बनाऊंगी बाजरे के आटे से सुपर हेल्दी और सुपर टेस्टी नाश्ता, जो कि बहुत ही आसान तरीके से तैयार हो जाएगा। बाजरे के अंदर बहुत सारे गुण होते हैं, जैसे कि ठंड के मौसम में ये हमारे शरीर को गर्म रखता है, इसमें फाइबर और कैल्शियम भरपूर मात्रा में होता है, इसके और भी बहुत सारे बेनिफिट्स हैं। तो आज यहाँ पे मैं बनाऊंगी बाजरे के आटे का चमचमिया या चीला और साथ साथ बहुत ही ज़्यादा यूनिक सी चटनी। तो चलिए रेसिपी को शुरू करते हैं। तो सबसे पहले मैं एक बोल में ले रही हूँ डेढ़ कप बाजरे का आटा और अब मैं इसमें ऐड करूँगी बारीक कटी हुई हरी methi. इसी के साथ साथ हरा लहसुन हम इसमें ऐड करेंगे। अगर आपके पास ये हरा लहसुन नहीं है तो कोई बात नहीं, आप इसे पूरी तरह से स्किप भी कर सकते हैं। और यहाँ पे मैं ऐड करूँगी कटी हुई हरी धनिया। तो थोड़ी सी हरी धनिया मैंने इसमें ऐड कर दी है। अब यहाँ पे एक टेबलस्पून चॉप की हुई लहसुन की कलियाँ मैं ऐड कर रही हूँ। इसी के साथ साथ मैं एक टेबलस्पून ऐड करूँगी ग्रेट किया हुआ अदरक। और यहाँ पे मैं ऐड कर रही हूँ दो बारीक कटी हुई हरी मिर्च। इसी के साथ साथ एक टीस्पून अजवाइन मैंने लिया हुआ है, जिसको यहाँ पे मैं क्रश करके डालूंगी। इससे बहुत ही बढ़िया सा टेस्ट आता है हमारे चमचमिया में। तो यहाँ पे अजवाइन मैंने डाल दी है। अब यहाँ पे मैं ऐड करूँगी एक टीस्पून हल्दी का पाउडर। और इसी के साथ साथ मैंने यहाँ पे hari matar ली है, तो करीब एक कप कच्ची hari matar को मैंने पल्स मोड पे ग्राइंड कर लिया है। आप hari matar नहीं ऐड करना चाहते हैं तो आप इसे स्किप भी कर सकते हैं, लेकिन hari matar से बहुत ही बढ़िया सा टेस्ट आता है। और यहाँ पे दो टीस्पून मैं ऐड करूँगी सफ़ेद तिल। इसी के साथ साथ यहाँ पे मैं ऐड करूँगी दो टीस्पून नमक। और अब मैं यहाँ पे ऐड कर रही हूँ आधा कप दही। अब पहले इन सारी चीज़ों को हमें थोड़ा सा मिक्स कर लेना है। इसके बाद हम इसमें ऐड करेंगे पानी। पानी जैसी ज़रूरत हो उसके अकॉर्डिंग ही ऐड करें। तो यहाँ पे मैं थोड़ा सा पानी ऐड कर रही हूँ और इसे फिर से हम मिक्स कर लेंगे, क्योंकि हमें चीला बनाना है, उसके अकॉर्डिंग इसका जो है बैटर हमें तैयार करना है। तो थोड़ा सा पानी और ऐड करके हम इसकी कंसिस्टेंसी को एडजस्ट कर लेंगे। तो यहाँ पे चीले का बैटर बिल्कुल बनके तैयार है। तो यहाँ पे इसे दस मिनट तक हम कवर करके रेस्ट करने देंगे। उसके बाद ही हम अपना चीला या चमचमिया बनाएंगे। तो इस चमचमिया के साथ खाए जाने वाली बहुत ही यूनिक सी चटनी मैं यहाँ पे बनाऊंगी। तो मैंने पैन में डाल दिया है ऑयल और इसमें मैं डाल दूंगी एक टीस्पून साबुत जीरा। जीरे को थोड़ा सा चटकने देंगे। उसके बाद हम इसमें ऐड करेंगे पीनट्स। तो यहाँ पे एक चौथाई कप पीनट्स मैंने ऐड कर दिए हैं। तो यहाँ पे पीनट्स को हम ऑयल के अंदर थोड़ा सा फ्राई करेंगे।
अब आप देखेंगे कि पीनट्स फ्राई हो चुकी हैं। अब इसमें मैं ऐड करूंगी चार से पाँच लहसुन की कलियां। इसी के साथ मैं थोड़े से अदरक ऐड करूंगी और यहाँ पे मैं ऐड कर रही हूँ चार लाल मिर्चें और यहाँ पे आठ से दस करी लीव्स ऐड कर रही हूँ मैं। साथ साथ दो टेबलस्पून सफ़ेद तिल ऐड कर देंगे और यहाँ पे मैं ऐड करूँगी एक कटा हुआ टमाटर। तो इन सारी चीज़ों को हमें सॉफ्ट होने तक पका लेना है। तो ये सारी चीज़ें अच्छे से सॉफ्ट हो जाएं इसके लिए मैं इसमें एक टीस्पून नमक ऐड करूँगी और दो से तीन मिनट तक हमें इसे सॉफ्ट होने तक पका लेना है। तो यहाँ पे सारी चीज़ें अच्छे से सॉफ्ट हो चुकी हैं। मैं इसमें थोड़ा सा पानी भी ऐड कर रही हूँ, करीब एक चौथाई कप पानी मैंने यहाँ पे ऐड कर दिया है। और बस अब हम गैस को ऑफ करेंगे और इसे पूरी तरह से ठंडा कर लेंगे। उसके बाद हम इसे ग्राइंड करेंगे। तो यहाँ पे पूरी तरह से इसे ठंडा होने के बाद हम मिक्सर जार में इसे ऐड कर देंगे और अपनी रिक्वायरमेंट के हिसाब से हमें इसमें पानी भी ऐड कर लेना है। तो इसे हम अच्छे से ग्राइंड करके चटनी बना लेंगे। तो यहाँ पे देखिए मैंने इसे ग्राइंड कर लिया है और एक बोल में मैं इसे ट्रांसफ़र कर रही हूँ। जार को भी थोड़ा सा हम क्लीन कर लेंगे। अब इस चटनी के ऊपर हम तड़का लगाएंगे। तो यहाँ पे एक पैन में मैं डाल रही हूँ करीब एक टेबलस्पून ऑयल। अब ऑयल गर्म होने के बाद हम एक टीस्पून इसमें डाल देंगे मस्टर्ड सीड। अब मस्टर्ड सीड को हम चटकने देंगे। उसके बाद हम इसमें ऐड करेंगे थोड़े से करी लीव्स और अब मैं यहाँ पे ऐड करूँगी एक साबुत लाल मिर्च और साथ साथ एक teaspoon Kashmiri red chilli powder, जिससे इसमें बहुत ही बढ़िया सा कलर आ जाए। तो हमारा चटनी का तड़का बनके तैयार है। अब हम चटनी के ऊपर तड़का लगा देंगे। तो देखिए हमारी चमचमिया के साथ खाई जाने वाली बहुत ही अमेजिंग सी यूनिक सी चटनी बनके तैयार है। ये चमचमिया के साथ बहुत ही ज़्यादा मज़ेदार लगती है। अब यहाँ पे दस मिनट हो चुके हैं तो बैटर भी रेडी है। तो बस हमें ऐसा ही थिक बैटर ही चाहिए, बिल्कुल इसी तरह की कंसिस्टेंसी होनी चाहिए इस बैटर की। इसमें मैं ऊपर से ऐड कर रही हूँ one fourth teaspoon baking soda या खाने वाला सोडा और साथ साथ इसे एक्टिवेट करने के लिए मैं थोड़ा सा पानी इसमें ऐड करूँगी और इसे हमें अच्छे से मिक्स कर लेना है। तो मिक्स करने के बाद हमारा बैटर रेडी है। चलिए अब चमचमियाँ बनाते हैं। तो यहाँ पे गैस के ऊपर मैंने रखा हुआ एक तवा, उसके ऊपर मैं डाल दूँगी देसी घी। ये बाजरे का चीला या चमचमिया देसी घी में बहुत ही ज़्यादा टेस्टी लगता है। आप चाहें तो आप ऑयल का भी इस्तेमाल कर सकते हैं। अब इस घी को मैं तवे के ऊपर पूरी तरह से घुमा लूँगी।
तो बहुत ही थोड़े से ऑयल या घी में ये बन जाता है, बहुत ज़्यादा ऑयल की ज़रूरत हमें नहीं पड़ती है। अब यहाँ पे घी को स्प्रेड करने के बाद हम तवे के ऊपर डाल देंगे थोड़े से सफ़ेद तिल। इससे चमचमियाँ देखने में भी बहुत अच्छी लगती है और टेस्ट भी बहुत गजब का आता है। अब इसके ऊपर हम बैटर थोड़ा थोड़ा सा करके इस तरह से फैला लेंगे। ये गोल गोल इसे फैला लेंगे छोटा छोटा सा। तो यहाँ पे इस तरह से तवे के ऊपर मैं चार चमचमियाँ एक साथ बनाऊंगी। तो यहाँ पे एक एक बड़ा चम्मच लेके आप इस तरह से इसे गोल फैलाते जाएं। इसे हमें इसी तरह से फैला लेना है, थोड़ा सा मोटा ही रखना है इसको। तो तवे के ऊपर मैं चार चमचमियाँ एक साथ बनाऊंगी। तो आपका तवा या पैन जितना बड़ा है उसके अकॉर्डिंग आप इस तरह से चमचमियाँ बना लें। अब यहाँ पे इसे सेमी ड्राई होने देंगे, मतलब ऊपर से सेमी ड्राई होने के बाद हम इसके ऊपर तिल डालेंगे। तो यहाँ पे देखिए ये सेमी ड्राई हो गया है। तो इसके ऊपर मैं फिर से सफ़ेद तिल डालूंगी। तो ऊपर से इस तरह से सफ़ेद तिल मैं डाल दूंगी और इसके ऊपर से थोड़ा थोड़ा सा देसी घी भी हम डाल देंगे। अब नीचे से थोड़ा सा पक जाने के बाद हम इसे इस तरह से फ्लिप कर लेंगे। तो देखिए नीचे से ब्राउन हो गया है ये। तो इस तरह से हमें फ्लिप कर लेना है इसे। तो देखा आपने इसे बनाना कितना आसान है। तो यहाँ पे इसे दोनों तरफ से गोल्डन ब्राउन होने तक हमें सेक लेना है। तो हमारी चमचमियाँ बन के तैयार है। ये चमचमियाँ बच्चे हों या बड़े हों सब मज़े से खाएंगे। आप इस रेसिपी को ज़रूर ट्राई करिएगा और जो लोग भी वेट लॉस करना चाहते हैं उनके लिए तो ये रेसिपी बिल्कुल परफेक्ट रहेगी। तो आप भी इस बाजरे के आटे की चमचमिया या चीले की रेसिपी को ट्राई करें और साथ साथ मुझे कमेंट करके बताना बिल्कुल भी ना भूलें कि आपको मेरे ये बाजरे के आटे के चीले या चमचमिया की रेसिपी कैसी लगी। और मेरी रेसिपी थोड़ी सी भी पसंद आई हो तो उसे अपने फ्रेंड्स एंड फैमिली के साथ शेयर ज़रूर करिएगा। इसी तरह की हेल्दी और टेस्टी रेसिपीज़ के लिए मेरे चैनल Shweta's Zayka को सब्सक्राइब करें और साथ साथ नोटिफिकेशन बेल पर भी ज़रूर क्लिक करें। तो मिलती हूँ आपसे अगली रेसिपी के साथ नेक्स्ट वीडियो में। Till then take care and bye bye.